हे गाइस, कैसे हो आप सब? एंड I hope सब अच्छे होंगे। तो मैं आज आई थी अपने लिए गोल्ड shopping करने, बाय the way gold की चेन लेने। तो ये मेरा सडन प्लान था। तो मैं यहाँ पे दुकान पे आके बहुत सारा कलेक्शन अवेलेबल था। मैं इस पे से चेन देख रही थी कि मुझे कोई एक पसंद आ जाए। तो फाइनली ये वाले चेन पे मेरी नज़र पड़ी। मतलब ये मुझे बहुत ही ज़्यादा सही लगा, एकदम बेस्ट लगा। ये चेन डेली वेयर के लिए भी बहुत अच्छा था, तो मैं इसको लेने का डिसीज़न ले ली। एंड उसके बाद मुझे एक पेंडेंट भी लेना था, तो मैं अपने लिए पेंडेंट भी देख रही थी। ये दो पेंडेंट पे मैं कंफ्यूज थी। तो एनीवेज, उसके पहले जो हॉल मार्क है ना वो चेक कर लेना चाहिए कोई भी गोल्ड को लेने के पहले, तो वो रियल गोल्ड होता है। तो इसलिए मैं हॉल मार्क देख रही थी। और गोल्ड जो है ना वो बाईस कैरेट का ही होना चाहिए, वो प्योर गोल्ड होता है। उसके बाद मैं ये वाला पेंडेंट है अपने लिए सिलेक्ट की थी। तो मैं यहाँ पे भैया को बोल रही थी कि इसको फाइनली लेने के पहले एक बार मुझे पहनने दो, मैं एक बार इसको पहन के देखना चाहती हूँ कि ये मेरे ऊपर कैसा लग रहा है। तो उन्होंने मुझे परमिशन दे दिया और मैं इसको देख रही थी पहन के मिरर पे। तो मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा बेस्ट लगा। मैं इसको पहन के बहुत ज़्यादा खुश थी और इतना सुंदर लग रहा था ये मेरे गले पे, बहुत अट्रैक्टिव लुक आ रहा था। तो अब तो मैं इसको बिना लिए तो मैं ऐसे जा नहीं सकती। मेरे अंदर एक ऐसा हो वाला फीलिंग आ गया था कि अब तो लेना ही था। तो फाइनली मैं इसको परचेज़ भी कर ली। और उसके बाद थोड़ा बहुत जो डॉक्यूमेंटेशन का काम होता है वो मुझे करना पड़ा। तो यहाँ पे वो थोड़ा बहुत डॉक्यूमेंटेशन का काम को जल्दी से कंप्लीट कर लिए थे। एंड फाइनली पूरे पैकेजिंग के साथ भैया ने मुझे मेरा जो गोल्ड है वो मुझे मेरे हाथों सौंप दिया और मैं इसको लेके बहुत ज़्यादा खुश हूँ। बाय the way मेरा ये चेन कैसा लग रहा है, अगर अच्छा हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आ गया और मैं बहुत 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 खुश थी इसको परचेज़ करके। उसके बाद मैं थोड़ा गरियाहाट मार्केट की तरफ जा रही थी shopping करने। मैं किसी और दिन ये मार्केट का फुल व्यू शेयर करूँगी। आज मुझे थोड़ा सा जल्दी था तो मैं एक ड्रेस ली थी क्योंकि एक शादी अटेंड करना था और ऐसा ही रहा आज का दिन।